सब्सक्राइब कीजिए tecsmart चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट video को सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, किसी ने सोचा नहीं था कि पूरा देश चार पाँच महीने के लिए बंद हो सकता है। कोरोना वायरस की वजह से हम घरों में बंद है, इसीलिए हर काम online हो रहा है और इसी वजह से online Classes का प्रचलन बढ़ गया है। देखिए, लॉकडाउन में भी बच्चों की पढ़ाई जारी है through online. Schools and coaching centres online classes ले रहे हैं, लेकिन online Classes की वजह से क्या इम्पैक्ट पड़ रहे हैं, आज हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे। क्या online Classes ठीक है? क्या online Classes से बच्चे और पेरेंट्स दोनों खुश हैं? इस सवाल पे ध्यान देना उतना ही ज़रूरी है जितना ज़रूरी है बच्चों का पढ़ना और कोर्स कंप्लीट करना। इससे स्टूडेंट की मनोवैज्ञानिक स्थिति क्या होती है ये भी बताने की कोशिश करूंगा। आजकल बच्चे चार से पाँच घंटे डेली क्लासेस ले रहे हैं online की। video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप न्यू हैं चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए video को आगे बढ़ाते हैं। online Classes के असर क्या पड़ रहे हैं, सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं। ज़्यादा देर online Classes लेने से आंखों में जलन होने लगती है और सर भी भारी होने लगता है। साथ में तनाव बढ़ जाता है और घुटन भी हो सकती है। पढ़ाई में interest कम हो जाता है और नींद भी नहीं आती है। और भी कई समस्याएं मुंह फाड़े खड़ी हो जाती हैं। पर इससे स्कूल और कोचिंग सेंटर को क्या फ़र्क पड़ता है, उन्हें तो अपना कोर्स पूरा करवाना है। अब दूसरी प्रॉब्लम की बात करें तो अरे रुकें, अभी समस्याएं कहाँ ख़त्म हुई हैं। online Classes तो ज़रूरी है, पर नेटवर्क की प्रॉब्लम किसे पता है। नेटवर्क की प्रॉब्लम इतनी बड़ी है कि क्लास लेते समय ही फ़ोन हैंग हो जाता है, पर इससे किसी को क्या फ़र्क पड़ता है, इन्हें क्या मतलब है। नेटवर्क कहने को 4G है पर गायब होने में टाइम नहीं लगता है। ये भूल जाते हैं कि ये इंडिया है, यहाँ अभी भी 60% पॉपुलेशन गाँव में रहती है, जहाँ सिर्फ 8 से 10 घंटे ही लाइट आती है। और कुछ गांव ऐसे हैं कि जहाँ अभी लाइट ही नहीं पहुँची है, तो नेटवर्क की बात ही क्या। वैसे आप सब जानते होंगे देश में 5G नेटवर्क आने वाला है, यहाँ 4G चलता है नहीं, 5G आने वाला है। क्या कमाल की बात है।
अगर हम तीसरी प्रॉब्लम की बात करते हैं तो online classes होना अच्छी बात है, पर ज़रा सोचिए कि जहां एक से ज़्यादा बच्चे हों और फ़ोन एक ही हो तो क्लासेस कैसे होंगी। और ये भी सोचने की बात है, क्या सारे बच्चों के पास स्मार्टफोन है या लैपटॉप है? online classes के बारे में बहुत सी बातें हो रही हैं, क्या किसी ने इस बारे में सोचा? क्या गरीब का बच्चा online नहीं पढ़ सकेगा? video में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर लें। फोर्थ पॉइंट की बात करते हैं तो online classes तो हो रही हैं, क्या सारे बच्चों का डाउट क्लियर हो रहा है? क्या सारे बच्चे interest ले रहे हैं पढ़ने में? और सबसे ज़रूरी चीज़, उनको समझ में आ रहा है? ये ध्यान देने वाली बात है। फिफ्थ पॉइंट की बात करते हैं तो ये मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगता है। online क्लास की वजह से डेटा कंज्यूम काफ़ी हो रहा है। हर मंथ डेटा रिचार्ज के लिए काफ़ी अधिक पैसे देने पड़ रहे हैं, क्योंकि क्लासेस उतनी ही हो रही हैं जितनी ऑफलाइन में होती, कहीं-कहीं उससे ज़्यादा भी हो रही हैं। एक mediam class के लिए ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम लगती है मुझे। क्या सरकार जिस तरह अनाज फ्री बांट रही है, वैसे क्या डेटा भी फ्री में बांटेगी? video को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं सेलफोन की रेडिएशन की। क्या आप सबको पता है सेलफोन से रेडिएशन निकलती हैं जो हमारे लिए काफ़ी ख़तरनाक हैं? ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती हैं जो ह्यूमन के साथ साथ इन्वायरमेंट को भी नुकसान पहुंचाते हैं।
Radiation and nuclear safety authority Finland ने दो साल की स्टडी के बाद पाया कि फ़ोन रेडिएशन से ब्रेन के टिश्यूज़ भी डैमेज हो सकते हैं।
सेलफोन के ज़्यादा यूज़ करने से आपको tumor भी हो सकता है। ज़्यादा online रहने से आपको नींद ना आना और फ़ोन का हर समय यूज़ करने से आपका एक्सीडेंट भी हो सकता है, क्योंकि एक सर्वे के अनुसार फ़ोन ही सबसे बड़ा दुर्घटना का कारण बन रहा है। मनोवैज्ञानिक कहते हैं कि आजकल कम उम्र के बच्चों में घबराहट ज़्यादा दिख रही है, उनको इसके सिम्टम्स भी काफ़ी मिल रहे हैं। और यही नहीं, क्या आप जानते हैं इससे Cancer भी हो सकता है। इसलिए सावधान रहें और फ़ोन का यूज़ लिमिट में करें। हालांकि online classes से नुकसान ज़्यादा है, पर इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। जैसे कोरोना चल रहा है, हम घर से बाहर नहीं निकल सकते, तो online classes से हमारी क्लासेस हो सकती है। और ये क्लासेस का सबसे बड़ा सहारा बनकर उभरा है, क्योंकि कोर्स नहीं पूरा होगा तो एग्ज़ाम नहीं होंगे और इससे बच्चों को नुकसान होगा, पूरा साल बर्बाद हो सकता है। इसके लिए online classes ज़रूरी है, पर उसकी टाइम लिमिट होनी चाहिए। जैसे पर डे चार से पाँच क्लासेस ही होनी चाहिए। हर क्लासेस की टाइम थर्टी मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और क्लासेस के बीच में दस से पंद्रह मिनट का गैप होना चाहिए। और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर क्लासेस ज़रूरी नहीं है तो उसको मत चलाएं और कोर्स पूरा करने के चक्कर में बच्चों को बीमार ना करें, क्योंकि online classes फ्री में नहीं होती। पैसा और टाइम दोनों ज़रूरत से ज़्यादा यूज हो रहा है, इसलिए जो क्लास ज़रूरी हो वही क्लास ली जाए। सबको सोचने की ज़रूरत है। यहाँ मैं बात कर रहा हूँ पेरेंट्स, टीचर, गवर्नमेंट की।
जिस तरह बच्चे ग्राउंड में खेलने के बजाय मोबाइल में गेम खेल रहे हैं, वो भी दस दस घंटे, और मोबाइल गेम फेमस हो रहे हैं जैसे pubg, fortnight जितना फेमस हो रहे हैं, इससे पता चलता है कि online का इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है। लास्ट में सिर्फ मैं इतना ही कहूँगा कि कोर्स पूरा कराने के चक्कर में बच्चों को बीमार ना करें, इससे बच्चों के साथ साथ उनके पेरेंट्स को भी परेशानी होती है। परेशानी यही नहीं रुकती है, ये एनवायरनमेंट को भी प्रभावित कर रही है और हमें कमज़ोर बना रही, क्योंकि बच्चे खेलेंगे नहीं तो उनकी इम्यूनिटी पावर नहीं बढ़ेगी। इस बारे में सोचने की ज़रूरत है गवर्नमेंट को भी और स्कूल्स को भी। video कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और अगर आप video में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।